अस्सलाम वालेकुम। पी एच वन ओ टू और पी एच वन ओ फोर का एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। ये क्विज वन था जो हमारे सेक्शन से पूछा गया था। इसमें हमसे कहा गया कि हमारे पास चार फोर charges है Q one, Q two, Q three and Q four, और क्यू वन और क्यू टू दो रेक्टेंगुलर के वर्टिस पे पड़े हुए हैं, जबकि इसका विड्थ ए टेन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है, बी ट्वेंटी सेंटीमीटर का डिस्टेंस है। और हमसे पूछा गया है कि हम क्यू टू पे जो force एग्जर्ट कर रहे हैं because of the rest of three charges उसको कैलकुलेट करना है, और इस force, ये जो force इस पर लग रहा है इसका हमने इस वर्टिकल एक्सिस के साथ जो एंगल निकल रहा है हमने इसको कैलकुलेट करना है। तो अगर इसको रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में डिवाइड कर लेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरह का शेप बनेगा। अच्छा, इस रेक्टेंगुलर कंपोनेंट में क्यू थ्रू क्यू थ्री जो force एग्जर्ट कर रहा है क्यू टू पे उसका वर्टिकल कंपोनेंट ज़ीरो होगा। सिमिलरली क्यू वन जो force एग्जर्ट कर रहा है क्यू टू पर इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट ज़ीरो होगा। सो इसका ये कंपोनेंट ज़ीरो है क्यू वन का, क्यू थ्री का वर्टिकल कंपोनेंट ज़ीरो है। अगर मैं क्यू वन जो force एग्जर्ट कर रहा है क्यू टू पर इसका मैं वर्टिकल कंपोनेंट निकालूंगा तो वो होगा क्यू टू, ये क्यू टू है, ये क्यू वन है, divide by four pi epsilon naught R square. Q one की वैल्यू भी है हमारे पास क्यू टू और इसको जो रेडियस है इसका भी वैल्यू है, इसको पुट कर लेंगे तो हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी। सिमिलरली जो क्यू थ्री force एग्जर्ट कर रहा होता है क्यू टू पर उसका हमारे पास है एफ थ्री टू या एफ वन टू, इसका हम सिर्फ हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालेंगे because the vertical components will be zero. तो ये हमारे पास आ जाएगा Q two Q three divide by four pi epsilon naught B square. If you put the values तुम्हारे पास ये वैल्यू आ जाएगी। अच्छा, अब क्या कहते, अब इसके बाद हमने निकालना है क्यू फोर। क्यू फोर जो force एग्जर्ट करेगा क्यू टू पर इसका वर्टिकल कंपोनेंट भी होगा और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी होगा। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट निकालने के लिए हमारे पास ये एंगल या angle is suppose to be known, तो एफ वन टू ये है, इस तरीके से हमने निकालना। अच्छा, ये आर हम कैसे निकालेंगे, ये एक रेडियस, ये रेडियस इस ये A square plus B square Python फॉर्मूले के मुताबिक होगा कि A square plus B square should be equal to hypotenuse square, right. तो ये the distance is replaced by A square plus B square. और अगर मैं एंगल की बात करूँ तो एक और, एक राइट एंगल triangle बनता है, तो कॉस थीटा मेरे पास इसके बराबर होगा, साइन थीटा इसके बराबर होगा, ठीक है। अच्छा, अब मैं क्या करता हूँ कि मैं एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालता हूँ। हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट के लिए क्या चाहिए हमें, Q one Q two divide by four pi epsilon naught, B is not here, और A square plus B square square root through three by two, right. और uh, ये बी है, here, here is it is a B, that's come out because of this cos theta. So ये एक्स कंपोनेंट निकल आएगा, वाई कंपोनेंट के लिए भी सेम इसी तरह कर लेंगे, ये इसी तरह निकल आ जाएगा। अब क्या कर लेंगे, नेट एक्स कंपोनेंट वाली वैल्यूज को ऐड कर लेंगे, then we will add the Y components values और एफ नेट एक्स ये वैल्यू आ जाएगी, एफ वाई नेट ये आ जाएगी। मैग्नीट्यूड निकालना है तो इससे निकाल लेंगे। एंगल निकालने के लिए क्या करेंगे, alpha is equal to tan inverse ये फॉर्मूला यूज करेंगे, तो it is the angle that is made with the, this is the alpha angle vertical के साथ और हॉरिजॉन्टल द force के साथ जो एंगल बन रहा है वो हमने कैलकुलेट कर दिया यहाँ पे। अब क्वेश्चन टू भी हमारे पास आपसे ये पूछा।